अगर आप लोग मोबाइल फ़ोन की मदद से अच्छा खासा पैसा जनरेट करना चाहते हो तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करके आप अच्छा खासा पैसा जनरेट कर सकते हो, महीने का 40 से पचास हज़ार रुपये कमा सकते हो। और मैं आपको बता दूं कि आप लोग कुछ भी करते हो, आपका सर्टिफिकेट होना एंड अगर आप एजुकेट हो तो आप कर सकते हो, अगर आप एजुकेट नहीं हो तो भी आप मेरा वीडियो वॉच करके कर सकते हो। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप रियल में अर्निंग जनरेट करना चाहते हो, अगर आप अपनी पॉकेट मनी भी निकालना चाहते हो या आप इसमें पार्ट टाइम या फुल टाइम देके एक अच्छी खासी अर्निंग जनरेट करना चाहते हो तो आप इसमें कर सकते हो। और आप लोगों ने देखा होगा कि भाई आजकल बैंक अकाउंट सभी के पास होता है और बैंक अकाउंट खुलवाना मैंडेटरी है नहीं तो जो पैसा कमाएगा व्यक्ति वो पैसे को कहाँ रखेगा, सेविंग में ही रखेगा। एंड अगर कोई कोई तो करंट में रखता है, बट मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, लाइक this मैं भी मिडिल क्लास से ही बिलोंग करता हूँ। और मैं आपको बता दूँ कि बैंक अकाउंट खुलवाने के लिए आप लोगों को या आपकी फैमिली को या फिर आपके पड़ोसियों को, आपके गांव वाले लोगों को या आपके शहर वाले लोगों को कहीं ना कहीं ब्रांच में या आपको उनके हेड बैंक में जाना पड़ता है। लेकिन अगर यही काम आप लोग करने लगो तो उसके बदले आपको मिलेगा पैसा। तो वो पैसा कैसे मिलेगा वही चीज़ मैं आपको बताने वाला हूं, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो आप लोग इससे अच्छी खासी अर्निंग जनरेट कर सकते हो। जैसे कि मैंने आपको बता दिया, आप महीने का 45 से पचास हज़ार रुपये कमा सकते हो अगर आप लोगों ने लगन के साथ इस काम को अच्छे से कर लिया। और अगर आप ऐसी वीडियो पाना चाहते हो तो कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे वीडियो लेके आता रहता हूँ। आप लोगों को इस वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। इसमें साइन अप करना बहुत ही ईजी है। आपका एक email ID, password and mobile number लगेगा, आपका अकाउंट बन जाएगा। जैसे आपका अकाउंट बन जाता है तो इसमें वर्क कैसे करना है, मैंने इसमें नया अकाउंट बनाया है आप लोगों को स्क्रैच से आपको सिखाने के लिए कि आप स्टार्टिंग कैसे करोगे और स्टार्टिंग के बाद उसमें अर्निंग जनरेट कैसे करनी है, सब कुछ आपको डिटेल्स में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को आपको आखिरी तक देख लेना है। अब ऐसा कुछ इंटरफेस देखने को मिल जाए आपको तो सबसे पहले आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे ऑफर्स है, तो यहाँ पे सबसे पहले हमें ऑफर्स पे क्लिक करना है, क्योंकि हमें ये देखना है कि अभी कितने ऑफर्स चल रहे हैं जिनको हम कंप्लीट करके अच्छी खासी अर्निंग को जनरेट कर सकते हैं। तो भाई जैसे ऑफर्स के ऊपर हमने क्लिक कर दिया तो ऑफर्स में जितने सारे ऑफर्स होंगे वो सारे ऑफर्स हमारे यहाँ पे शो हो जाएंगे। जैसे अभी चल रहे हैं 84 ऑफर, तो 84 ऑफर में देख सकते हो कि आप यहाँ पे आप क्या-क्या सेल कर सकते हो। लाइक this अगर मैं बात करूँ यहाँ पे क्रेडिट कार्ड की, तो यहाँ पे जैसे लिखा है पे आउट 3500, जैसे आप इस क्रेडिट कार्ड को सेल करोगे तो आपको पैंतीस पैंतीस सौ रुपये आपको इंस्टेंट मिल जाएगा। अब उस सेल कैसे करना है मैं बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आपने क्रेडिट कार्ड के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे उसकी सारी डिटेल्स आ जाएगी, जैसे कि उसकी एज क्या होनी चाहिए, 27 से 55 के बीच होना चाहिए, इनकम टारगेटिंग 6 लाख का एनुअल होना चाहिए, सिविल स्कोर 750 से ऊपर होना चाहिए एंड जो ऑडियंस है वो कैसी होनी चाहिए और कैंपेन का टर्म्स एंड कंडीशन क्या है। जैसे आप इसको फुलफिल कर देते हो एंड अपने कस्टमर का या क्लाइंट्स का उसमें आप अपने कस्टमर या क्लाइंट को ये क्रेडिट कार्ड दिला देते हो और 110% अप्रूव हो जाता है, तो यहाँ पे आपको एक क्रेडिट कार्ड को सेल करने का पैंतीस सौ रुपये मिल जाएगा। अब मैं आपको बता दूं एक चीज़ और, ध्यान से आप सुनिएगा। मैं एक चीज़ और बता दूं कि अगर आपने 10 लोगों को सेल कर दिया अपने क्रेडिट कार्ड को, तो पैंतीस सौ रुपये के हिसाब से वो 10 लोगों का क्रेडिट कार्ड अप्रूव होने के बाद आपको एक दिन में पैंतीस हज़ार रुपये तक की अर्निंग जनरेट हो सकती है। लेकिन आप टारगेट करें कि हम एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा क्रेडिट कार्ड सेल कर सकें। तो यहाँ पे हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पे हमें काफ़ी सारे ऑफर्स मिल जाते हैं। यहाँ पे जैसे कि हम मैंने आपको क्रेडिट कार्ड दिखाया था, यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी। जैसे कि अगर आई I D F C का, अगर आप लोग I D F C first bank का आप किसी का अकाउंट खुलवाते हो जो कि डिजिटल बैंक है, वहाँ पे खुलवाते हो, तो यहाँ पे आपको थाउजेंड रुपये तक का पे आउट मिल सकता है। आप अब आप लोग डिसाइड करो कि अगर आप लोगों ने एक दिन में किसी के दो अकाउंट्स खुलवा दिए या दस अकाउंट्स खुलवा दिए तो आपके दस हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से बन जाया करेंगे। तो यहाँ पे टारगेटिंग देख लीजिए एंड जो तेईस एज, जो मिनिमम एज है मेल या फीमेल की, वो तेईस साल होनी चाहिए। कैंपेन के टर्म्स एंड कंडीशन देख लीजिए, जैसे वो अप्रूव होता है तो यहाँ पे आपको हज़ार रुपये सक्सेसफुली आपके अकाउंट में सेंड कर दिए जाते हैं। अब यहाँ पे बैक आ जाना। बैक आने के बाद मैं यहाँ पे ऑफ और भी सारे ऑफर्स चल रहे हैं जिनको आप मैंडेटरी, जिनको आप कंप्लीट करके एक अच्छी खासी अर्निंग जनरेट कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो भी ऑफर पसंद हो उस ऑफर को कंप्लीट कर सकते हो। ये काम आप अपने मोबाइल फ़ोन से स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पे देखो एक एम पॉकेट का, अगर आप लोग एम पॉकेट के थ्रू किसी को लोन दिलाते हो तो वन ट्वेंटी रुपीज़ तो आपको इंस्टेंट मिलेगा जब कोई व्यक्ति उसमें साइन अप करेगा। अगर उसका लोन अप्रूव हो जाता है तो आपको और भी ज़्यादा पैसा मिलेगा। यहाँ पे काफ़ी सारे एप्लीकेशंस मिल जाते हैं एंड बैंक्स अकाउंट्स मिल जाते हैं जिनको खोल के आप पैसे को जनरेट कर सकते हो। क्रेडिट कार्ड को सेल क्रेडिट कार्ड सेल करके भी अच्छी खासी अर्निंग जनरेट कर सकते हो। जैसा कि मैंने आपको सारी डिटेल्स बता दी है। एंड अगर आप लोगों का कोई डाउट हो ना तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अब मैं एक चीज़ और बता दूं आपको, जो आपकी अर्निंग है वो कहाँ पे शो होगी। जितने भी आप ऑफर को कंप्लीट करोगे वह यहाँ पे आपकी अर्निंग शो होगी। यहाँ पे वॉलेट अमाउंट शो होगा, पेंडिंग अमाउंट यहाँ पे शो होगा एंड यहाँ पे जो भी आप चीज़ें करोगे यहाँ पे शो हो गई। और यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाना है और जो आपने कमाया होगा इसमें धन, यानी कि जितनी भी अर्निंग आप करोगे तो यहाँ पे विड्रॉ वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप विड्रॉ वाले सेक्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप विड्रॉ कर सकते हो। यहाँ पे सारी चीज़ें दिखेंगी आपको। यहाँ पे मिनिमम जो विड्रॉ है यहाँ पे आप ढाई सौ रुपये से कर सकते हो, मिनिमम ढाई सौ रुपये है। और अगर आप ढाई सौ रुपये से ज़्यादा विड्रॉ करोगे तो आपका पैन कार्ड लगेगा। आजकल हर एक व्यक्ति के पास पैन कार्ड होता ही है, तो आप पैन कार्ड लगा के इसमें विड्रॉ लगा सकते हो जैसे आपका ज़्यादा हो जाता है। और यहाँ पे आप अपनी रिपोर्ट चेक कर सकते हो, कैंपेन की रिपोर्ट चेक कर सकते हो, कन्वर्जन की रिपोर्ट चेक कर सकते हो, क्लिक रिपोर्ट चेक कर सकते हो and multi link converter check कर सकते हो और बहुत सारी चीज़ें चेक कर सकते हो आप लोग। यहाँ से इनका टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। एंड आपको बैंक अकाउंट कैसे ऐड करना है तो यहाँ बैंक डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप बैंक डिटेल्स के ऊपर क्लिक करते हो, जैसे ही आप बैंक डिटेल्स यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपने बैंक को अपनी बैंक डिटेल्स को ऐड कर देना है, ऐड बैंक के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको अपना होल्डर नेम डाल देना है, अकाउंट नंबर डाल देना है, आईएफएससी कोड डाल देना है, तो आपका बैंक ऐड हो जाएगा सक्सेसफुली। एंड आपको क्या करना है, जैसे ही आपके इस वॉलेट में ढाई सौ रुपये होते हैं या ढाई सौ रुपये से ज़्यादा होते हैं तो आप इसे विड्रॉ लगा सकते हो। और जैसा कि मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे एक और ऑप्शन है, जैसा कि मैंने आपको बता दिया, जितनी आप ऑफर कंप्लीट करोगे उतना ज़्यादा आपकी अर्निंग होगी। तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं अर्निंग करने के, आप जो, जो आपको पसंद हो आप उस चीज़ को सेल कर सकते हो। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो में एक लाइक ज़रूर कर देना। एंड मैं आपको बता दूं कि आप लोग, अगर आप लोगों के माइंड में कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल लगी हो तो ये वीडियो को अपने फ्रेंडों और फैमिली के साथ शेयर कर सकते हो, जिससे कि वो लोग भी अर्निंग जनरेट कर सकें। जो लोग अभी बेरोज़गार हैं वो लोग अर्निंग कर सकते हैं और ये एक अच्छा खासा मौका है पैसे को जनरेट करने, अच्छा खासा मौका है पैसे को जनरेट करने का। तो इसलिए जल्दी से जल्दी जल्दी जाइए, इसका प्रॉफिट उठाइए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप लोग इस वीडियो के साथ एंजॉय करें, इस एप्लीकेशन, इस वेबसाइट से अर्निंग जनरेट करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें।